नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है तेरह जनवरी शनिवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। लोकसभा चुनाव को लेकर भाजपा का दूसरे दिन भी मंथन। गीता प्रेस की ओर से पुष्पक विमान अयोध्या के लिए रवाना। मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार बीकानेर आएंगे bhajanlalsharma। पंजाब में नहीं होगा गठबंधन, आप और congress के बीच दिल्ली में बनी सहमति। जयपुर में दो दिन सजेगा पतंगबाजों का मेला, वो काटा वो मारा की आवाज से शहर गूंज उठेगा। और अब खबरें विस्तार से। भाजपा विधानसभा चुनाव के बाद अब लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटी है। यही वजह है कि लोकसभा चुनाव में इस बार भी मिशन 25 को पूरा करने को लेकर भाजपा ने महामंथन शुरू किया है। दो दिवसीय महामंथन का आज दूसरा दिन है। पहले दिन राजस्थान में bjp के करीब छियालीस नेताओं ने छह घंटे तक सभी 25 सीटों पर कमल खिलाने के लिए कमल खिलाने की रणनीति पर मंथन किया। प्रदेश में भाजपा ने 2014 और 2019 में सभी 25 सीटें जीती थी। इस बार भी प्रदेश को सभी 25 सीटों पर कमल खिलाने को लेकर bjp का दो दिन का मंथन शुक्रवार से शुरू हुआ। अयोध्या में नवनिर्मित भव्य राम मंदिर के रामलला मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा समारोह 22 जनवरी को है। गीता प्रेस की ओर से पुष्पक विमान अयोध्या भेजा गया है। इसके अलावा धार्मिक किताबें अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में आने वाले अतिथियों को गीता प्रेस की ओर से गिफ्ट किया जाएगा। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए जयपुर से 2100 सरसों के तेल के पीपे भेजे जाएंगे। सीता रसोई के लिए ये तेल भेजा जाएगा। अयोध्या नगरी में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा को लेकर छोटी काशी जयपुर में उत्साह का माहौल देखने को मिल रहा है। राजस्थान के मुख्यमंत्री बनने के बाद bhajanlalsharma पहली बार 20 जनवरी को बीकानेर आएंगे। यहां वे प्रशासन और फिर संगठन की नब्ज टटोलेंगे। प्रशासन के लिए सीएम की बैठक इसलिए और महत्वपूर्ण है क्योंकि सरकार के बनने के बाद से अब तक जिले में कोई परिवर्तन महसूस नहीं हुआ है। लोकसभा चुनाव के लिए पांच राज्यों में सीट शेयरिंग को लेकर आम आदमी पार्टी और congress के बीच बैठक हुई। ये बैठक बेनतीजा रही, लेकिन दोनों दलों के नेताओं ने कहा कि चर्चा बहुत अच्छी रही। आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सदस्य राघव चड्ढा ने congress पदाधिकारी मुकुल वासनिक के आवास पर बैठक में भाग लेने के बाद कहा, गठबंधन पर चर्चा बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन गठबंधन की बातचीत की हर बिंदु पर टिप्पणी नहीं की जा सकती है। सूत्रों ने कहा कि पंजाब में congress और आप के दोनों सीटों का बंटवारा नहीं होगा और दोनों पार्टियां इस बात पर सहमत हो गई हैं। राजस्थान में कल रविवार और सोमवार को पतंगबाजों का मेला लगेगा। हर छत पर पतंगबाजी का शोर सुनाई देगा। वो काटा वो मारा की आवाज से जयपुर शहर गूंज उठेगा। नेताओं और सुपरस्टार्स की पतंग उड़ेगी। इस बीच मकर संक्रांति और दूसरे मौकों पर सुबह और शाम चार घंटे पतंगबाजी पर रोक भी रहेगी। ऐसा इसलिए क्योंकि पक्षियों को कोई परेशानी ना हो। पतंगबाजी सुबह छह से आठ और शाम को पाँच से सात बजे तक नहीं कर सकेंगे।
लगातार बढ़ रहे सड़कों के जाल और निर्बाध गति से रफ्तार भर रहे वाहनों के साथ सरकार ट्रैफिक नियमों को भी सख्त बना रही है। सरकार ने हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट को सभी वाहनों के लिए अनिवार्य कर दिया है। अप्रैल 2019 से पहले रजिस्टर्ड वाहनों पर भी अब हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगवानी होगी। परिवहन विभाग ने इसके आदेश जारी किए हैं कि ऐसे सभी वाहन जो एक अप्रैल 2019 से पूर्व पंजीकृत हैं, उन पुराने वाहनों पर तीसरे पंजीकरण चिन्ह सहित उच्च सुरक्षा पंजीकरण प्लेट लगाई जानी है। दौसा के जिला परिवहन अधिकारी पी आर मीणा ने बताया कि जिन वाहनों के पंजीयन क्रमांक का अंतिम अंक एक अथवा दो है, उनकी उच्च सुरक्षा पंजीकरण प्लेट लगाने की समय सीमा उनतीस फरवरी 2024 है। जिन वाहनों के पंजीयन क्रमांक का अंतिम अंक तीन अथवा चार है, उनकी उच्च सुरक्षा पंजीकरण प्लेट लगाने की समय सीमा इकतीस मार्च है। इसी प्रकार अंतिम अंक पाँच और छह है, उनकी उच्च सुरक्षा पंजीकरण प्लेट लगाने की समय सीमा तीस अप्रैल है। उत्तर भारत के मध्य प्रदेश सहित अन्य राज्यों में मौसम ठंडा बना हुआ है। उत्तर प्रदेश, पंजाब, दिल्ली, चंडीगढ़, हरियाणा में कोहरे के साथ साथ कोल्ड वेव का अलर्ट जारी किया गया है। इन राज्यों में पाला पड़ने का भी अलर्ट है। हरियाणा के हिसार के बालसमंद में न्यूनतम तापमान पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। उत्तर प्रदेश के कानपुर में पारा तीन डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं दिल्ली में शनिवार को न्यूनतम तापमान गिरकर तीन दशमलव चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। विजिबिलिटी कम होने के चलते दिल्ली में अठारह ट्रेन अपने समय से एक से छह घंटे की देरी से चल रही है। बिहार की राजधानी पटना में सर्दी के मद्देनजर आठवीं तक के सभी स्कूलों में सोलह जनवरी तक छुट्टी कर दी गई है। दिल्ली शराब घोटाले में ईडी ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को फिर से समन भेजा है। जांच एजेंसी ने उन्हें 18 जनवरी को पूछताछ के लिए बुलाया है। ईडी ने सीएम केजरीवाल को ये चौथा समन भेजा है। इससे पहले उन्हें 3 जनवरी, 2 नवंबर और 21 दिसंबर को पूछताछ के लिए बुलाया था। तीनों बार केजरीवाल जांच एजेंसी के सामने पेश नहीं हुए थे। सीएम केजरीवाल की ओर से तीन जनवरी को ईडी से कहा गया था कि वे राज्यसभा चुनाव और गणतंत्र दिवस की तैयारी में व्यस्त हैं, उनसे जो भी पूछना हो लिखित में भेज दें। इसके पहले दो नवंबर को केजरीवाल ने ईडी के समन को गैरकानूनी और राजनीति से प्रेरित बताया था। राजस्थान में नए टेंडर और वर्क ऑर्डर पर लगी रोक के बीच अब सड़क से जुड़े कामों में छूट देने की तैयारी है। केंद्र सरकार की सहायता से चलने वाले सड़क प्रोजेक्ट्स को जल्द शुरू किया जा सकता है। डेप्यूटी सीएम diya kumari के आदेश के बाद पीडब्ल्यूडी के अफसरों ने छह तरह के सड़क प्रोजेक्ट्स का काम शुरू करने के लिए मुख्यमंत्री को प्रस्ताव भेजने की तैयारी कर ली है। राजधानी जयपुर में कल से दो दिन होने वाली पतंगबाजी के लिए इस बार मौसम अनुकूल रहेगा। चौदह और पंद्रह जनवरी को छुट्टी होने के कारण चार दीवारी समेत जयपुर शहर में पतंगबाजी के दौरान मौसम बिल्कुल साफ रहेगा और दिन में अच्छी धूप रहेगी। इसके साथ ही इस बार हवा की दिशा पूर्वी या दक्षिण पूर्वी रहने की संभावना है। मौसम विशेषज्ञों की माने तो जयपुर में चौदह और पंद्रह जनवरी को हवा की स्पीड आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटा रह सकती है।
राजस्थान प्रशासनिक सेवा की भर्ती परीक्षा की तारीख आगे बढ़ाने के लिए धरना दे रहे अभ्यर्थियों को हटाने के लिए शुक्रवार देर रात पुलिस जयपुर में राजस्थान यूनिवर्सिटी पहुँची। पुलिस ने धरना स्थल पर मौजूद अभ्यर्थियों से कहा कि ये कोई धरना स्थल नहीं है, ये यूनिवर्सिटी है। हम चाह रहे थे कि बिना मुकदमे के आप लोग चले जाओ। प्रदर्शनकारियों ने शनिवार सुबह दस बजे तक का समय मांगा तो पुलिस अधिकारी उन पर भड़क गए। माना जा रहा है कि पुलिस प्रदर्शनकारियों को हटाने के लिए जल्द ही कोई कदम उठा सकती है। स्वच्छ भारत मिशन अभियान के अंतर्गत स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 प्रदेश और जिले दोनों के लिए ही अच्छा नहीं रहा। पिछले साल के मुकाबले दोनों की ही रैंकिंग में गिरावट आई है। बीकानेर नगर निगम ने इस बार देश भर में तीन रैंक तो प्रदेश में अट्ठारहवीं रैंक हासिल की है। ये जानकारी जिसे भी मिली वो विचलित जरूर हुआ, दुख भी हुआ, मगर इस बीच एक अच्छी खबर भी है। जहां एक लाख आबादी वाले शहरों में डूंगरपुर का नाम आ रहा है, वहीं नोखा भी इसमें पीछे नहीं है। नोखा ने भी एक लाख की आबादी वाले शहरों की सूची है। सूची में नाथद्वारा के बाद तीसरा स्थान प्राप्त किया है। वहीं पचास हजार से एक लाख तक की आबादी वाले शहरों की सूची में नोखा पालिका ने प्रदेश में पहला और उनहत्तरवां स्थान प्राप्त किया है। झुंझुनू में पोर्टल बंद होने की वजह से खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग की खाद्य सुरक्षा योजना के लाभार्थियों के सदस्यों के नाम राशन कार्ड में नहीं जुड़ पा रहे हैं। नए सदस्यों का नाम राशन कार्ड में नहीं जुड़ पाने से उन्हें राशन सामग्री से वंचित होना पड़ रहा है। पात्र परिवार नाम जुड़वाने के लिए भी ई मित्र तो कभी सरकारी कार्यालय के चक्कर लगा रहे हैं। गौरतलब है कि राज्य सरकार ने चार साल पहले खाद्य सुरक्षा योजना से जुड़े राशन कार्डों में नए नाम जोड़ने, शुद्धिकरण का काम बंद कर दिया था। इसके बाद वापस पोर्टल को शुरू नहीं किया गया। एनएफएसए परिवार के लोगों के नए सदस्यों के नाम जुड़वाने के लिए चार साल में ई मित्र ग्राम पंचायत, पंचायत समिति व तहसील कार्यालय के चक्कर लगा रहा है, लेकिन उनकी समस्या का हल नहीं निकल पा रहा है। पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में साधुओं को पीटने का वीडियो सामने आया है। भाजपा ने तृणमूल कार्यकर्ताओं पर आरोप लगाए हैं। पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में तीन साधुओं को पीटे जाने का मामला सामने आया है। घटना गुरुवार 11 जनवरी की बताई जा रही है। यूपी के रहने वाले तीनों साधु मकर संक्रांति के लिए गंगा सागर जा रहे थे। घटना पर बंगाल भाजपा ने ट्वीट किया, ममता बनर्जी को इस चुप्पी पर शर्म आनी चाहिए। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड में पिछले साल निकाली गई दो सौ अट्ठावन पदों की भर्ती प्रक्रिया फिलहाल रोक दी गई है। एग्जाम, फिर रिजल्ट और अब डॉक्यूमेंटेशन पूरा करने के बाद इसमें सेलेक्ट हुए अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग देने से रोक लगा दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ बोर्ड प्रशासन ने कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहे 150 से ज़्यादा रिटायर्ड कर्मचारियों को तीन महीने का टाइम एक्सटेंशन दिया है। साथ ही कॉन्ट्रैक्ट पर कर्मचारी लेने के लिए टेंडर प्रक्रिया भी जल्द ही शुरू की जा सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जिन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है, ज्वाइनिंग देना बाकी है, उसके लिए बोर्ड प्रशासन अब राज्य सरकार से अनुमति लेगा। दरअसल ये भर्ती पिछली सरकार में निकाली गई थी। पिछले साल जुलाई से अगस्त तक इस भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।